विधायक को भी विधायक यही पानी से उसको पूरे गांव वोट दिए हैं।
अच्छा इसी पानी से वो वो- वोट मांगने के लिए भी गई थी।
हाँ वोट नहीं नाव नाव बना करके तैराया उसने विधायकों ने।
अच्छा विधायक ने।
हाँ और उसको हम लोग सबने वोट दे करके जिताए।
हाँ।
वो बोला कि हम इसको ठीक कर देंगे।
हम्म।
वो भी अभी इस जगह रोकते हैं तो नहीं रुकती है।
नमस्कार आप Jillatop देख रहे हैं और इस वक्त हम मेहरमा प्रखंड के धनकुड़िया गांव में मौजूद हैं। इस गांव वालों के लिए यह गर्व की बात है कि यहां से कुछ ही किलोमीटर बाद जो है महागामा विधानसभा के विधायक दीपिका पांडे सिंह का घर है और इस गांव के लिए यह शर्म की बात है कि जब से इस गांव का यहां पर बसा है, जब से इस गांव में यह सड़क बना है, तब से इस गांव की स्थिति यही है जो आप तस्वीर में साफ तौर से देख सकते हैं। इस गांव का यह मुख्य सड़क है इस गांव के अंदर जाने का और जब से यह गांव बना है तब से इस गांव के लोग जो है इसी प्रकार से घुटने भर पानी में जाते हैं, इस नाले के पानी में चलकर उस पार जाते हैं। बगल में घर है दोनों ओर जो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर घर मौजूद है। यहाँ पर हमारे पीछे जो है पाँच छः लोग मौजूद हैं। लगातार इस चीज़ को कई बार न्यूज़ चैनल के माध्यमों से भी दिखाया गया कि इस चीज़ का निवारण हो सके, सड़क से पानी हट जाए, जाने आने में तकलीफ ना हो, लेकिन अब तक जो है इन लोगों की समस्याओं को नहीं सुना गया। कई बार इन्होंने बताया कि इसकी समस्या जो है गांव वालों द्वारा महागामा विधायक दीपिका पांडे सिंह से भी की गई, यहाँ के अधिकारी से की गई, मुखिया से की गई, तमाम जनप्रतिनिधि और अधिकारियों से की गई, लेकिन अब तक जो है इस सड़क का जो है इस जमाव जमे हुए पानी का निवारण नहीं हो पाया। आपको बता दें कि यह पानी जो है बरसात का पानी नहीं है, ना ही यह किसी नदी का पानी है, यह घरों से निकलने वाला पानी है, जो घरेलू उपयोग का पानी होता है लोगों का, वह पा, पानी है जिससे लगातार गंदगियां फैलती हैं, लोगों को कई बीमारियां होने का डर रहता है। कई बार इस गांव के लोग जो हैं बीमार भी हुए हैं, लेकिन अब तक इस गांव के लोगों का की समस्याओं का निवारण जो है वह नहीं हो पाया है। यहाँ पर लोग हैं, हम आपको इनसे बात कराते हैं कि कितने दिनों से यह जल जमाव है और अब तक इसका निवारण क्यों नहीं हो पाया। क्या नाम क्या हुआ भैया?
दिनेश मंडल। दिनेश मंडल।
यही गांव घर हुआ आपका?
घर यही बगल वाला है।
क्या नाम है गांव का?
धनकुड़िया।
तो कैसे ये पानी जमा रह जाता है?
पानी ये जब रोड बनाना, रोड के बनने के बाद ये नाली भरा गया।
हम्म।
अब पानी जब तक नाली नहीं बनेगा, ये निकास नहीं होगा तो पानी तो रहबे करेगा ना यहाँ।
नाली जब तक नहीं बनेगा तब तक पानी रहेगा।
कहीं निकास होगा जाने के लिए तभी ना ये पानी जाएगा।
अच्छा, तो पाँच साल मुखिया जी रहे आपके पंचायत में, फिर से पंचायत चुनाव आ रहा है, लग रहा है ना?
हाँ।
तो क्या पाँच साल में आपका ये नाला नहीं बना?
पाँच साल में क्या, ये दस साल से ये योजना चल रहा है।
हम्म।
विधायक को भी विधायक यही पानी से उसको पूरे गांव वोट दिए हैं।
अच्छा, इसी पानी से वो वोट मांगने के लिए भी गई थी।
हाँ वोट नहीं, नाव नाव बना करके तैराया उसने विधायकों ने।
अच्छा विधायक ने।
हाँ और उसको हम लोग सबने वोट दे करके जिताए।
हाँ। हम्म।
वो बोला कि हम इसको ठीक कर देंगे।
हम्म।
वो भी अभी इस जगह रोकते हैं तो नहीं रुकती है।
कौन नहीं रुकती है?
विधायक नहीं रुकता है।
तो फिर कैसे निपटारा होगा इसका?
निपटरा तो अब जाने ऊपर वाला, हम लोग क्या कर सकते हैं।
तो अच्छा तो मुखिया जी भी नहीं कराए ना ही विधायक जी करवाए।
हम लोग क्या कर सकते हैं? हाँ मुखिया जी को कहते हैं तो मुखिया जी कहता है कि ये हम जो पक्की बना हुआ है इसको दोबारा हम ढाल नहीं सकते ये डालेगा तो विधायक ही डाल सकता है।
किसी अधिकारी को कभी अच्छा विधायक ही डाल सकता है मुखिया से नहीं होगा।
हाँ नहीं।
तो मुखिया से नाला का निर्माण तो हो सकता है मुखिया फंड से।
मुखियापन से नाला का हो सकता है।
हाँ तो नाला क्यों नहीं बनवाए पूछे नहीं?
नाला बनाने के लिए चाहता तो बोलता है कि नहीं पक्की नाला बनाओ कोई कहता है कुछ नाला बनाओ बनाने के लिए नहीं मिलता है। उसके बाद पास उतना फंड नहीं है जो
अच्छा इतना जो पानी का जमाव होता है तो इससे तो बीमारी भी फैलता होगा डायरिया वगैरह फैलता होगा।
दरिया उरिया कहते हैं यहाँ ये क्या कहते हैं बी डी ओ साहब की भी यहाँ लाए हैं।
हम्म।
पिछले साल बी डी ओ साहब को भी दिखाए हैं वो भी हल नहीं कर पाया।
अच्छा नहीं कर पाया।
नहीं।
तो ये आप सुने यहाँ के आदमियों से सुन रहे हैं यहाँ पर एक महिला है हम आपको इनसे बात कराते हैं। यही गांव घर हुआ आपका?
हाँ हाँ।
हाँ? तो ये पानी जल जमा होता है कैसे पार होते हैं?
नहि होतै अपनो सब निजी जमीन छिकै तऽ नहि दै छै लला खरै लए।
तो सड़क तो ये सरकारी है।
सरकारी छिकै तऽ यहाँ नहि ने छै लला नहि दै छै होइ लए।
अच्छा सड़क किनारे नहीं देता है उन्हें।
नहि पानि निकास नहि होइ लए दै छै।
अच्छा तो कैसे फिर रहते हैं आप लोग?
औसै रहै छी कदम मर जाएगा और क्या होगा?
तो बीमारी फैल जाएगा तब?
मर जेबो।
तो कभी विधायक वगैरह को नहीं बोले कितना दूर है विधायक का घर यहाँ से?
बगलोमे कैसे करना छै।
आपका क्या नाम हुआ भैया?
मेरा नाम अमरजीत कुमार हुआ।
आप लोग युवा हैं कभी अपने से कोशिश नहीं किए कि इसका निवारण करवा लें?
निवारण तो यहाँ से दीपिका पांडे जी आई थी और वो नाव हिला के गई है।
हम्म। अच्छा यानी कि एक प्रदर्शन की थी।
प्रदर्शन की थी जब वो विधायिका नहीं थी तब उस समय चुनाव से पहले।
अच्छा वो जो हाँ चुनाव के समय में। अच्छा।
उसके बाद हिला के गई उसके बाद जब जीत के आई तो गांव तक घूरने के लिए भी नहीं आई है ना।
हम्म। तो जीतने के बाद आप लोग कभी शिकायत किए?
शिकायत तो उसका मतलब देवर सब आए थे यहाँ से बोला कि दस आदमी का दीजिए।
हम्म। तो विधायक के पास आप लोग कभी नहीं गए?
विधायक तो भेंट ही नहीं देती है नहीं रहती है।
भेंट नहीं देती रहती नहीं है यहाँ। तो कैसे फिर होगा ये खत्म?
ख़त्म जब तक नहीं बनेगा तो इसी तरह झेलने के लिए पड़ेगा।
तो आप लोग क्या अपने से कोशिश कर रहे हैं? कोई और मुखिया भी तो बनवा सकता है इसको। ऐसा थोड़ी सिर्फ़ विधायक पे ही आप लोग टिके रहे।
बनवा सकते हैं लेकिन देंगे फंड तब ना।
नहीं देते हैं। पाँच साल बीत चुका है फिर से पंचायत चुनाव आ रहा है क्या लग रहा है?
कोई सुनवाई नहीं।
अब क्या करेंगे पाँच साल में? ये मुखिया आपका ये काम नहीं कराया।
नहीं कराया तो जनता तय करेगा किनको प्रतिनिधि बनाया जाए।
तो ये तमाम समस्या है जिसका निवारण अब तक नहीं हो पाया है। गांव वाले कह रहे हैं कि बगल में मुखिया जी का घर था, बगल में विधायक का घर था और जिस समय चुनाव था उस समय महागामा की विधायक दीपिका पांडे सिंह जो है एक प्रदर्शन करते हुए इस पानी में नाव हिलाई थी कि जब हम बन जाएंगे मुखिया, माफ़ कीजिएगा, जब हम विधायक बन जाएंगे उस समय इसका इस सड़क को बनवाएंगे, इसमें नाला बनवाएंगे जिससे ये जल जमाव जो है वह समाप्त हो जाएगा, लेकिन अब तक इसका निवारण नहीं हो पाया है।
Sant Michael Anglo Indian School Mohanpur Godda Jharkhand. जी हाँ, सीबीएसई द्वारा मान्यता प्राप्त सीनियर सेकेंडरी स्कूल जहां पर एडमिशन ओपन हो चुके हैं। जी हाँ, यहां कक्षा नर्सरी से कक्षा बारहवीं तक की पढ़ाई योग्य, अनुभवी एवं प्रशिक्षित शिक्षक शिक्षिकाओं के द्वारा करवाई जाती है। यहाँ पर हर वर्ष बच्चे बोर्ड में 100 परसेंट रिजल्ट देते हैं। इसके अलावा इस स्कूल में कई और भी सुविधाएं हैं, जैसे बॉयज़ एंड गर्ल्स के लिए सेपरेट हॉस्टल की सुविधा, ट्रांसपोर्टेशन की सुविधा, science lab, library, computer lab, खेलकूद, इंग्लिश स्पोकन इत्यादि। तो आप अपने बच्चे के सर्वांगीण विकास एवं उज्जवल भविष्य के लिए आज ही नामांकन कराएं Sant Michael Anglo Indian School Mohanpur Godda, Jharkhand में।